नमस्कार, मैं हूं योगिता सोनी और आप देख रहे हैं desert storm news. Desert storm news की एक जो नई पहल अभी चल रही है जैसलमेर इतिहास की नज़र से। अगर आप जैसलमेर के इतिहास या उससे जुड़ी जानकारियों में दिलचस्पी रखते हैं तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने हमारी पिछली कड़ियाँ नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर क्लिक करके उन कड़ियों को देख सकते हैं। आज की हमारी जो कड़ी है वो सालम सिंह की हवेली के बारे में है। महारावल मूलराज और महारावल गज सिंह के समय के दीवान सालिम सिंह जी, आज हम उनकी हवेली के बारे में बात करेंगे। सालम सिंह जी जिनके बारे में अक्सर क्रूर, निर्दयी और जालिम जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है, उसने एक ऐसी हवेली का निर्माण कराया जो जैसलमेर के इतिहास में हमेशा के लिए अपना नाम दर्ज करवा गई। वही सालम सिंह जिसने पालीवाल ब्राह्मणों को अपना देश, अपना शहर छोड़कर जाने पर मजबूर कर दिया था, जिसने ओसवालों और अन्य कई जातियों को परेशान किया। हालांकि अवगुणों के साथ साथ उनमें कुछ गुण भी थे। वे कुशल प्रशासक, राजनीतिज्ञ और कला प्रेमी भी थे। 1815 में यह हवेली मोती महल के नाम से भी जानी जाती थी। मोती महल में दो लकड़ियों की बनी हुई मंजिल थी जिसमें कांच और रंग का भी काम किया हुआ था, जिससे इसे रंग महल और कांच महल का नाम भी दिया गया था। जैसलमेर में बनी हवेलियों में मोती महल अपने आप में अनोखी है क्योंकि ये दूर दूर तक दिखाई देती है अपनी ऊंचाई की वजह से। इस हवेली के चारों ओर अड़तीस बंगलिया यानी बालकनीज बनी हुई हैं जो कि फूल, फल, बेल बूटे और नाचते हुए मोरों से सजी है। दीवारों और छतों पर सोने का काम किया हुआ है। इस हवेली को बनाने में सीमेंट और गाड़े का इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि पत्थरों को लोहे की रोड से जोड़ा गया है। इस हवेली को इस तरह बनाया गया है कि इसे खोलकर फिर से जोड़ा या बनाया जा सकता है। माना जाता है कि इस हवेली का निर्माण एक पुरानी हवेली के अवशेष पर किया गया है जो कि इनके ही पिता स्वरूप सिंह जी द्वारा बनाई गई थी। इस हवेली में लगे शीशों को बेल्जियम से और मार्बल को ईरान से मंगाया गया था। इस हवेली की छत को मोर के आकार का और सामने के हिस्से को जहाज के आकार का बनाया गया है। एक दंतकथा की माने तो सालिम सिंह ने अपनी हवेली को सात मंजिला भवन बनाया था ताकि उसकी हवेली जैसलमेर किले के समानांतर आ सके और फिर उसकी मंशा थी कि वो एक पुल बनाए जो अपनी हवेली से किले के बीच हो, जिससे कि जब भी उन्हें राजा से मिलना हो तो उन्हें ज़मीन पर पांव देने की जरूरत भी ना पड़े। पर राजा को ये कहाँ मंजूर कि कोई उसकी बराबरी करे, इसलिए राजा ने उनकी हवेली के ऊपर की दो मंजिलें तुड़वाने के आदेश दे दिए थे। अगर सालम सिंह ने वो पुल बनवा दिया होता तो शायद जैसलमेर के पर्यटकों के लिए एक और आकर्षण का केंद्र होता। दो मंजिल हटाने के बाद भी यह हवेली शहर में सबसे ऊंची इमारत है। वास्तुकला की दृष्टि से भी यह एक बेहतरीन उदाहरण है, लेकिन रखरखाव की कमी की वजह से आज ये जर्जर हालत में है। वर्तमान में यह हवेली सालिम सिंह के वंशज संभाल रहे हैं। आज की कड़ी में फिलहाल इतना ही। जैसलमेर की खबरों के लिए जुड़े रहिए डेज़र्ट स्टॉर्म न्यूज़ से।